मेरे प्यारे भाईयों और वहिनों उपस्तर ग्राव वाशनों आज हम स्वतलत्रता दिवस मना रहे रहे हैं इस दिन भाईयों हमारा देश आजाद हुआ था इस आजादी को पाने के लिए भाईयों हमारे देश वक्तों ने अपनी जाने भी दे दी लेकिन आज इस आजादी को कई गत्रे उत्पन्न हो गए हैं इन में से पहला है आक्रोंड भाईयों आज जिन सारे विस्व को अपने हतियारों के बल पर डरा रहा है वह भारत को भी अन्य देशों की तरह दराकर हतियाना जाता है लेकिन शायद उसे पता नहीं कि जिस तूफार में लोगों के आशियाने अट जाते हैं उस तूफार में हम चट्टिक बढ़ियान सुखाते हैं दूसरा है आतंगवार आज पाकिस्तान आतंग से कस्मीर को पाना चाहता है हम उस पाकिस्तान को पता देना चाहते हैं कि अब की जिंता मात कर चहरे का खोल बदल देंगे इतिहास की क्या हस्ती है पूरा भूगोल बदल देंगे तीसरा खत्रा है सांप्रताइक का भाईयों आज हम हिंदू मुसल्मान सीक इसाई आपस में लग रहे हैं भाईयों तैरना है तो समूद्र में तैरो नदीन नालों में क्या रखा है प्यार करना है तो वताम से करो हिंदू मुसल्मान में क्या रखा है ना मस्जित को जानते हैं ना सिवालों को जानते हैं जो भूके फीड होते हैं वो सिफ निवालों को जानते हैं च्वाइजा ड़ा गरीवी भाईयों किसी के पास खाने को अन्य महीं है तो किसी के पास इतना दना कि उन्चे कुट्थे तक बादक गाजू का नास्ता करते हैं कहीं पधजर में भी बहार आती हैं तो करी बाहर में भी भूर में ही गिंदे हैं किशी की लाश पर बनता है तालोले, तो किशी की लाश को पपन तक नहीं मिलते. आज हमें इस अंदर को दूर करने का प्रयाश करना चाहिए. अंद में मैं बस इतना ही कहना चाहूंगा कि आज में आने दूगा भारत तेरी शान पर, अब कि दिरंगा लहरा दूगा मिलकर पाकिस्तान पर मैं हनुआ हूँ और भारत मेरा राम है देखनो चाथी चीर कर दिल में हिंदो